नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं math and magic YouTube channel.
तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मैथ का model paper जो कि बिहार बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है। तो फ्रेंड्स, इससे पहले इसका ऑब्जेक्टिव सभी प्रश्नों का हल कर दिए हैं, एक से लेके सौ तक का सभी प्रश्न का हम हल कर चुके हैं। नहीं देखें तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, जहां से आप लोग जाके देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं शॉर्ट क्वेश्चन, जो कि दो मार्क्स का होता है, जिसे आप लोग हिंदी में लघु उत्तरीय प्रश्न कहते हैं। तो वो आज हम लोग पूरा डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। इसलिए वीडियो को ले शुरू से लेके अंत तक देखिए। देखिए भाई, इस बार जो है कोरोना वायरस की वजह से सबको पता है, सरकार को भी पता है क्लास बंद है, इसलिए इसने model paper जारी किया और इसमें सौ क्वेश्चन दे भी दिया ऑब्जेक्टिव का। और बहुत ज़्यादा चांस है कि इस बार जो है model paper से बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जाएंगे, इसलिए इसको रिवीजन के तौर पे ज़रूर देखें। आज हम आपको लघु उत्तरीय प्रश्न बता रहे हैं, बिल्कुल एक से लेकर पंद्रह तक के सभी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न को। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग को पता है कि इससे पहले बार जो है, इससे पहले वाला एग्जाम में एक से लेके बीस तक के प्रश्न दिया जाते थे लघु उत्तरीय में, ठीक है, जिसमें आप लोग को पंद्रह प्रश्न आप लोग को सॉल्व करना पड़ता था। लेकिन इस बार जो है पैटर्न कुछ चेंज हुआ है। पैटर्न में है एक से लेके तीस तक का प्रश्न आप लोग को मिलेगा लघु उत्तरीय, मतलब दो मार्क्स वाला जो है मिलेगा तीस प्रश्न, और तीस प्रश्नों में से सिर्फ आप लोग को पंद्रह प्रश्नों का ही उत्तर देना है और प्रत्येक प्रश्न का जो अंक होगा वो दो अंक ही निर्धारित होगा। तो ये बिल्कुल ये सारा चीज़ आप लोग समझ ही गए होंगे। तो चलिए आइए हम लोग आते हैं अपने क्वेश्चन की ओर और इसको सॉल्व करते हैं धीरे धीरे करके। एक से लेके पंद्रह तक के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन आप लोग बिल्कुल समझ जाइएगा और मैं आशा करता हूं कि आप लोग बोर्ड एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं इसी वीडियो से। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला नंबर प्रश्न यहाँ पे देखा जाए दिया है एक नंबर वाला क्वेश्चन, जो इंग्लिश मीडियम से बच्चे हैं ये यहाँ देख सकते हैं। यहाँ आप देखिए एक, एक नंबर प्रश्न है, संख्या बहत्तर और 120 का लौ सौ अभाज्य गुणनखंड विधि से ज्ञात करना है। तो बिल्कुल समझ गए किस विधि से ज्ञात करना, अभाज्य गुणनखंड विधि से। तो बिल्कुल देखिए अभाज्य गुणनखंड विधि आया तो सिंपल सी बात है, आप लोग को क्या करना है मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले एक लिखेंगे यहाँ पे, उसके बाद जैसे मैं हल कर रहा हूँ उसी प्रकार से आप लोग को हल करना है। यहाँ पे 72 है, इसको एक अंक को अभाज्य गुणनखंड विधि से कर लीजिए, और यहाँ पे है 120, दोनों अंक लिख लेंगे और इस तरह से जैसे मैं कर रहा हूँ उसी तरह से आप लोग को करना। बहत्तर है, यहाँ पे दो से लगाइए छत्तीस दूने का बहत्तर, फिर यहाँ दो से लगाइए अठारह दूना का छत्तीस, फिर यहाँ दो से लगाइए नौ दूने का अठारह, फिर यहाँ तीन से लगाइए तीन तीन नौ। बिल्कुल समझ गए, आगे नहीं होगा चलिए छोड़ते हैं। यहाँ पे देखिए दो से लगाए साठ दूने का एक सौ बीस, फिर यहाँ दो से लगाए तीस दूने साठ, और फिर यहाँ दो से लगाए पंद्रह दूना तीस, फिर यहाँ से लगाए नहीं लगेगा दो से तीन से लगाए तीन पचे पंद्रह, ये ऐसे कर लेना है।
बड़ा शॉर्ट क्वेश्चन है, इसको शॉर्ट तरीका से बता रहा हूँ आप लोग को बिल्कुल। अब यहाँ पे क्या करना है, बहत्तर लिख लेना है और बहत्तर का जो गुणनखंड ये आया है, ये जो आया है इसको सेम टू उतार लेना है, दो गुने दो गुने दो गुने तीन गुने तीन। आप चाहे तो इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, दो पर पावर तीन, दो पे दो की संख्या कितना है, तीन गो है, दो, तो यहाँ पे तीन गुने दो कर सकते हैं, ठीक है, पावर दो लिख सकते हैं, ठीक है, इस तरह लिख सकते हैं, तो बिल्कुल समझ गए होंगे कैसे लिखना है, ठीक है। दो की संख्या तीन है तो इस पे पावर तीन कर दी, दो तीन की संख्या दो है तो तीन पे पावर दो कर दी, ठीक है। अब 120 को लिख लीजिए, एक एक पॉइंट समझिए, 120 है, क्या है, कितना दो है उसमें भी तीन दो है, ठीक है, फिर एक तीन है, फिर एक पाँच, सेम उसी प्रकार से लिखेंगे, दो पर पावर तीन गुने का ये तीन गुने तीन एक ही गो है, तीन पचे पंद्रह, तो हाँ एक ही गो है, ठीक है, यहाँ पर हो गया। अब देखिए यहाँ पे इसका लॉस और निकालना है, इसी विधि से निकालना है, इसलिए इसी इस चीज़ को यूज़ करना है, ठीक है। आप लोग ऐसे भी निकालते हैं लेकिन इस तरह से आप लोग को निकालना है। अब देखिए यहाँ पे लिखेंगे एक चीज़, बहत्तर तथा 120 का 120 का लॉ सौ क्या हो जाएगा, सबसे पहले ये देख लीजिए दोनों कॉमन है, इसमें भी दो पर पावर तीन, इसमें भी दो पर पावर तीन आया है, तो इसको लिख लेंगे। सबसे पहला काम इसको लिख लेंगे, एलसीएम निकालने का तरीका बता रहे। बाकी यहाँ पर बच गया, देखिए यहाँ पे देखिए दोनों में से बड़ा कौन है, यहाँ पे तीन पे पावर दो है और यहाँ पे तीन पे पावर एक है, मतलब ये ऊपर वाला लिख लीजिए तीन पे पावर दो, ठीक है, ये वाला लिख लीजिए। अब यहाँ पे बच गया सिर्फ पाँच, ज़्यादा वाला लिख लेना है, ठीक है। और यहाँ पे एच सी एफ में है जो कम वाला लिखा जाता है, यहाँ पे ज़्यादा वाला लिख लेंगे। अब यहाँ पे देख लीजिए दो पर पावर तीन है, दो चौके आठ हो जाए, दो गुने दो गुने दो क्या हो जाएगा, दो दूना चार, चार दूना आठ हो गया गुने का, यहाँ पे देख लीजिए ये नौ हो जाएगा गुना पाँच। अब ये देख लीजिए थोड़ा सा आप लोग को बढ़ाते चलते आठ नमा बहत्तर, बहत्तर पचे तो पाँच दूने दस, पाँच बहत्तर गुने पाँच, पाँच दूने दस और सात पचे पैंतीस, पैंतीस एक छत्तीस, तो कितना हो जाएगा तीन सौ साठ, यहाँ पर लिख देंगे तीन सौ साठ। तो बिल्कुल आप लोग समझ गए हैं, इसका आंसर हो जाएगा 360। तो इस तरह से आप लोग एक नंबर का सवाल समझ गए होंगे। चलिए आते हैं हम लोग दूसरा नंबर सवाल देखते हैं। दूसरा नंबर सवाल क्या दिया गया, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें या तो आप लोग समझते जाएं, पॉज करके लिख भी सकते हैं। चलिए दूसरा नंबर सवाल देखते हैं। मतलब बहुत बार पूछा गया है, हर बार बोर्ड परीक्षा में ये सवाल का आना तय है, ठीक है। इसको थोड़ा सा अच्छी तरह समझ लीजिए। अब यहाँ पे देखिए, वहाँ पे रूट टू पूछ देगा, रूट थ्री पूछ देगा या रूट फाइव पूछ देगा, कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप लोग बनाने का तरीका समझ लीजिए। और ये वाला सवाल तो बिल्कुल ईजी है, क्योंकि इसमें जो है एक परिमेय संख्या तीन जो है रूट तीन रूट टू है, तीन जो क्या है परिमेय संख्या और रूट टू क्या है वो परिमेय संख्या है। बहुत ही मज़ेदार है, इसमें जो है वर्ग अर्ग करने की ज़रूरत नहीं। देखिए कैसे लिखेंगे, सबसे पहले आप लोग तो ये कंडीशन जानते ही हैं, पर अपरिमेय है तो मानेंगे क्या, परिमेय मानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे माना कि माना कि थ्री रूट टू एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है, इतना मान लेना है, लिख लेना है, ठीक है। आगे आ जाइए, यदि परिमेय संख्या रूट थ्री रूट टू एक परिमेय संख्या है तो किसके फॉर्म में होना चाहिए, पी बाई क्यू के रूप में होना चाहिए, और पी बाई क्यू के रूप में होना चाहिए जहां क्यू का जो मान है जीरो नहीं होना चाहिए। अब मतलब होता है ना टू बाई जीरो दे दिए तो ये पी का मान नहीं हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे रूट टू कुछ भी वगैरह वगैरह समझ सकते हैं, ठीक है। तो Q is equal to not zero, Q का मान जीरो नहीं होना चाहिए, क्लियर हो गया। अब आ जाइए यहाँ पे, अब यहाँ पे कुछ बच्चे कर देते हैं दोनों तरफ वर्क करना, तो यहाँ पे वर्क करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ कंडीशन ये है कि पी बाई क्यू के रूप में इधर भी ये पी बाई क्यू के रूप में आ जाना चाहिए और इधर भी आ जाना चाहिए, दोनों तरफ यदि बराबर हो जाएगा समझेंगे परिमेय संख्या, यदि नहीं होगा समझेंगे कि अपरिमेय संख्या है। तो बिल्कुल है, यहाँ पे ये तीन जो है, तीन क्या है परिमेय संख्या, और दो जो है रूट टू जो क्या है अपरिमेय संख्या है, बिल्कुल यहाँ पे क्लियर हो चुका है। तो क्लियर हो चुका है, ये तीन जो है गुना में तो इधर भेज दीजिए, तीन को इस साइड भेज देंगे तो यहाँ बच जाएगा रूट टू बराबर, इसको इधर भेजेंगे तो पी यहाँ पे क्यू गुने का तीन हो जाएगा, तो कहेंगे जी सर। तब यहाँ पे देखिए रूट टू बराबर क्या हो गया, पी और थ्री क्यू हो गया, ये क्लियर हो गया, समझ में आ रही बात। हाँ तो यहाँ तक समझ गए। तो ये दोनों बराबर हुआ नहीं हुआ बराबर, तो यहाँ पे बिल्कुल लिखना होगा। अब लिखना क्या होगा, इस तरह से बनाना, रूट फाइव रहेगा तो स्क्वायर वगैरह करना होगा, दोनों तरफ वर्क करना होगा, लेकिन इस तरह का सवाल है तो ऐसे ही बनाना है आप लोग को, ठीक है। तो यहाँ पर लिखना है दो लाइन, यहाँ यहाँ जो लिखा रहे हैं, ठीक है, यही लिखना है, रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है तथा p बटे क्या निकला थ्री क्यू एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, यहीं पे है लिख देते हैं। तथा दूसरा लाइन लिखेंगे, तथा, तथा हम जानते हैं, हम जानते हैं, क्या जानते हैं, परिमेय संख्या, परिमेय संख्या तथा अपरिमेय संख्या, ये चीज़ लिखना जरूरी है, अपरिमेय संख्या दोनों था परिमेय संख्या परि अपरिमेय संख्या कभी बराबर नहीं हो सकता है, यही लिखना। ये दो लाइन आप लोग को इंडिकेट कर देना। यदि इस तरह का सवाल है, रूट फाइव रहेगा, दोनों तरफ स्क्वायर वगैरह कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ है ही नहीं, टेंशन नहीं लेना। दो नंबर का है ही भाई, ये कितना मार्क्स का दो नंबर का पूछा जाता है, तो आप लोग इस तरह से बना दीजिएगा, चिपका दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे देखते हैं तीसरा नंबर सवाल को। चलिए तीसरा नंबर सवाल देखते हैं, और तीसरा नंबर सवाल में यहाँ पे दे रखा है क्या, वो देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, दे रखा है तीसरा नंबर में two y square plus three y plus one को वाई प्लस टू से भाग दीजिए। बस भाग देना है, कुछ नहीं करना। तो भाग देने के लिए आप लोग जानते ही हैं, सबसे पहले लिखेंगे तीसरा नंबर सवाल, y plus two से भाग देना है two y two plus three y plus एक, ठीक है, इसको भाग देना बिल्कुल आसान है। देखिए इस चीज़ को समझना बिल्कुल आसान है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। कैसे बनाएंगे देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे देखिए टू टू वाई स्क्वायर है, यहाँ पे वाई है, तो ऐसा किस चीज़ से गुना करके इसको काटना है, किसी भी चीज़ किसी तरह गुना करके इसको काटना है। तब देखिए यहाँ पे हम लोग y से गुना करेंगे, सिर्फ y से गुना करेंगे तो y से गुना करेंगे तो वाई स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। Y से गुना करेंगे y गुना y तो वाई स्क्वायर हो जाएगा। तो इसमें क्या करते हैं, हम टू लगाते हैं पहले, और टू वाई से गुना करेंगे तो टू वाई से गुना करेंगे तो ये वाई स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, टू वाई स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे टू वाई स्क्वायर, बाकी का टेंशन नहीं लेना, इससे क्या होगा नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे टू वाई और यहाँ पे टू, तो टू वाई और टू गुना करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर वाई हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सिंबल बदलते हैं, प्लस में है तो माइनस, प्लस में है तो माइनस, माइनस में है तो प्लस। अब ये हो गया बेचारा कैंसिल। अब यहाँ पे ये वाला प्लस को ख़त्म कीजिए, बंद कर दीजिए, इसको मत देखिए, प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, सिर्फ सिर्फ माइनस वाई बच जाएगा, प्लस का यहाँ पे वन, तो ये उतर जाएगा प्लस का वन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए यहाँ पे माइनस वाई है, तो किसी ना किसी तरह से हमको माइनस वाई करना हुआ, तो यहाँ पे है प्लस वाई, तो यहाँ पे क्या करते हैं माइनस एक ले लेते हैं। जब माइनस एक लेंगे तो क्या होगा, इसको गुना करेंगे तो ये माइनस वाई हो जाएगा। अब यहाँ पे प्लस टू है, अब प्लस टू है तो माइनस वन से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। ये ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे प्लस कर देंगे सिंबल, और ये वाला माइनस का टेंशन नहीं ले, इसको घेर दीजिए। अब ये नीचे में जो नया वाला देते हैं वही काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, plus plus three, one two one three हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, शेष फल हो गया, शेष हो गया। तब यहाँ पे लिखेंगे हम लोग भागफल बराबर, भागफल क्या निकला, टू वाई माइनस का एक, ठीक है, और शेषफल क्या निकला, शेषफल निकल गया यहाँ पे तीन, ठीक है। इस तरह से तीसरा नंबर कंप्लीट हो गया। अब आइए चौथे नंबर को देखते हैं। चौथा नंबर सवाल देखा जाए, यहाँ पे दोस्त दिया है यदि अल्फा तथा बीटा बहुपद जी एक्स, जी एक्स यहाँ पे चौथा नंबर लिखेंगे, ठीक है, जी एक्स बराबर है x square minus seven x plus six के शून्यांक है तो ए अल्फा प्लस बीटा का मान ज्ञात कीजिए। तो बिल्कुल आप लोग अल्फा और बीटा का मान निकालने के लिए जानते होंगे, कैसे निकालते हैं। सबसे पहले लिख लेंगे यहाँ पे जी एक्स बराबर क्या दे रखा है, x square minus seven x plus का सिक्स, ठीक है, यही दे रखा है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, बहुपद, बहुपद का शून्यक, शून्यक अल्फा तथा बीटा, यही दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे, फिर यहाँ पर एक चीज़ नोट कीजिए, क्या नोट करना बाबू, अब ये चीज़ हम आपको क्लियर करते हैं। देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ये ए हो जाएगा और ये बी हो जाएगा, यहाँ पे सी हो जाएगा। इस चीज़ को आप लोग अच्छी तरह से जानते होंगे। तो यहाँ पे लिख लीजिए ए बराबर क्या हो जाएगा एक, और बी बराबर क्या हो जाएगा माइनस सेवन, और सी बराबर क्या हो जाएगा, सी बराबर तो सिक्स हो जाएगा, सी बराबर क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं। बहुपद दे रखा है उसका, ये ए हो जाता है, ये बी हो जाता है, ये सी हो जाता है, तो प्लस सिक्स हो, ठीक है। चलिए क्लियर हो गया। अब यहाँ पे कह रहा है अल्फा तथा बीटा, अल्फा प्लस बीटा, तो यहाँ पे लिखेंगे चूँकि इसलिए, सॉरी इसलिए अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है माइनस बी बाय ए। आप लोग को सूत्र याद ना हो तो याद कर लीजिए, अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी बाय ए। तो यहाँ पे देखा जाए, इसको घेर दिए ताकि आप लोग याद कर लेंगे। यहाँ पे देखिए माइनस बी, तो माइनस बी, तो यहाँ पे बी का जो है माइनस ए मान है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा ना, लेकिन यहाँ पे लिख दिया आप लोग को समझाने के लिए सात, और ए का मान क्या है एक, कोई दिक्कत नहीं, एक लिख दीजिए। अब माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, नीचे में एक का कोई मायने नहीं होता है, इसलिए एक का आंसर एक यहाँ पे सात लिख दिए, ठीक है, यहाँ पर सात आंसर हो गया, बिल्कुल समझ गए। चलिए अब हम लोग देखते हैं पाँचवें नंबर सवाल। देखिए दोस्त, अब हम लोग देखते हैं पाँचवें नंबर सवाल। पाँचवें नंबर सवाल में है द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस सेवन के शून्य ज्ञात कीजिए। सबसे पहला काम शून्य ज्ञात करना है, और शून्यक और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच संबंध की सत्या सत्यता की जांच कीजिए। तो मतलब चेक भी करना है शून्यक तथा उसके शून्यकों के बीच का जो संबंध है बराबर है या नहीं है, ये चेक करना है। बिल्कुल इस चीज़ को आप लोग समझ गए होंगे। सबसे पहला काम यहाँ पे लिखेंगे पाँच, ठीक है, इस तरह से। फिर आप लोग को लिखिए यहाँ पे क्या दे रखा है द्विघात बहुपद, तो लिख देंगे ये द्विघात बहुपद दे रखा है, तो लिखिए यहाँ पे द्विघात बहुपद जिसका घात जो है दो होती है, यहाँ पर घात क्या दे रखा है, दो दे रखा है, इसलिए द्विघात बहुपद। अब यहाँ पर लिखिए क्या दे रखा है, एक्स स्क्वायर माइनस सेवन। देखिए ये चीज़ को आप लोग को बिल्कुल समझना होगा, द्विघात समीकरण जानते होंगे, इस फॉर्म में होता है x square plus b x plus c, a x square plus b x plus c. तो इसका एक्स स्क्वायर दिया है और बी एक्स, बी तो दे नहीं रखा है, सी दे रखा है, ठीक है, ये द्विघात समीकरण ही हुआ। लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, देख लीजिए, एक्स और बराबर इक्वल जीरो कर दिए, ठीक है, यहाँ पे इक्वल करके जीरो कर दिए। अब एक्स स्क्वायर बराबर हम लोग लिखेंगे तो ये प्लस में, ये माइनस में है तो इधर आके क्या हो जाएगा, बराबर की साइड में भेजेंगे तो प्लस में आ जाएगा, आ जाएगा सेवन। अब एक्स स्क्वायर जो है, एक्स स्क्वायर है तो एक्स का मान निकालना है तो हम लोग क्या करते हैं, स्क्वायर को इस साइड भेज देते हैं। तो स्क्वायर को इस साइड भेजेंगे तो इधर जब बराबर की साइड में आता है तो ये रूट में आ जाता है, तो रूट सेवन। अब ये प्लस और माइनस दोनों में आ जाता है, ठीक है, या तो प्लस या माइनस। तब देखिए यहाँ पे हम लोग लिखेंगे शून्यक बराबर क्या लिखेंगे, शून्यक दो दो निकल गया। एक तो सिंपल सी बात है, आप लोग समझ लीजिए, इसमें यहाँ पे प्लस सेवन लिखेंगे और तथा, तथा क्या लिखेंगे, एक बार माइनस रूट सेवन, ठीक है, इस तरह से लिख देना है। आगे आ जाइए, अभी सॉल्व नहीं हुआ, बहुत चीज़ अभी इसमें बाकी है। करना क्या है देखिए, इसको पूरा पूरा तरह से हम बताते हैं आपको। सबसे पहले यहाँ पे ये दो शून्यक निकाल लिए, आगे आ जाइए, यहाँ पे लिखेंगे माना कि शून्यक अल्फा तथा बीटा क्रमशः, देखिए मैथ में थोड़ा लिखना भी जरूरी है, प्लस, प्लस सेवन तथा माइनस सेवन है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ जांच भी करना है, इसलिए जहाँ अब ए बराबर सात और बी बराबर, देखिए बी बराबर कुछ दे रखा है यहाँ पे, बी मतलब एक्स लगा होना चाहिए, बी ये हो गया ए और ये हो गया बी, ठीक है, और ये हो गया सी। तो बी के लिए देखिए यहाँ पे एक्स लगा होना चाहिए, तो यहाँ पे कहीं पे एक्स लगा है, नहीं लगा है, तो ये जो सेवन दे रखा है ये क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो बी बराबर कुछ नहीं है तो यहाँ पे लिख देते हैं जीरो, और तथा सी बराबर, सी बराबर क्या दे रखा है सेवन, तो यहाँ पे लिख देंगे सेवन, ठीक है। आगे आ जाइए, आगे आ जाइए, आगे तो शून्यकों का योग बराबर लिखेंगे, एक बार ये भी चेक कर बनाना है, शून्यक का योग निकालना है। शून्यकों का योग योग क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, इससे पहले बताए थे माइनस बी बाय ए होता है, ठीक है। तो माइनस बी, तो यहाँ पे ये तो जीरो है, कोई काम का नहीं है, ठीक है, और यहाँ पे ए है, तो अल्फा प्लस बीटा, अल्फा देख लीजिए, अल्फा क्या है, अल्फा प्लस बीटा मतलब रूट अल्फा तथा बीटा प्लस सेवन और माइनस सेवन लिखे हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे प्लस सेवन और माइनस करके ये माइनस सेवन बराबर क्या हो जाएगा, प्लस माइनस देखिए माइनस सेवन हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे ये मत समझिएगा प्लस का सिंबल कहें दिए, यहाँ प्लस है ये माइनस है, अल यहाँ पे लिखे माना कि शून्य का अल्फा तथा बीटा क्रमशः प्लस सेवन आया और माइनस सेवन आया जो निकाले हैं ऊपर में, ठीक है। तो ये वाला देखिए यहाँ पे प्लस सेवन है और यहाँ पे ये माइनस सेवन था, यहाँ प्लस का सिंबल है तो यहाँ पर हम प्लस का सिंबल नहीं देंगे, प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस से सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह लिखें, समझ गए होंगे आप लोग बिल्कुल। अब देखिए यहाँ पे लिखेंगे जीरो और ए का मान क्या है, तो बाबू सात है, तो लिख दिए सात, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे देखिए प्लस सेवन और माइनस सेवन जब घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पे किसी भी संख्या में जीरो भाग दिया जाए तो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, तो इस साइड में भी जीरो आ जाता है, तो ये दोनों बराबर हो गया, कहीं कोई दिक्कत हुआ नहीं हुआ। अब आगे की बात आता है तथा शून्यकों का गुणनफल पूछ रहा था ना, तो उसको भी कर दीजिए। देखिए लिखेंगे तथा शून्यकों का गुणनफल, गुणनफल, ठीक है, करते चलिए। तो शून्यकों का गुणनफल क्या हो जाएगा, अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है, सी बाय ए। जांच लेंगे, अल्फा का मान देखिए एक बार था प्लस सेवन और गुना करेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, गुना करेंगे माइनस सेवन, ठीक है, इसको घेरते हैं। सी का मान कितने, तो सी का मान है सात, तो दीजिए सात। ए का मान कितने, सॉरी ए का मान एक होगा ना, यहाँ पे, यहाँ पर यहाँ मिस हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे ए दिए हैं माइनस बी बाय ए, तो यहाँ पे ए इसलिए होगा एक मान, यहाँ पे ए का, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो एक ही ना होगा, ये थोड़ा मिस हो रहा था, चलिए ठीक कर लिए। और यहाँ पे भी एक होगा, ठीक है, यहाँ पे भी एक होगा, तो एक किसी भी संख्या में भाग देंगे तो जीरो होता है। चलिए ये सब ठीक है, ठीक है ना, सिर्फ एक देना था। अब यहाँ पे एक दे दिए, चलिए क्लियर हो गया, क्लियर कट, कहीं कोई दिक्कत नहीं, नहीं सर दिक्कत नहीं। अब चलिए आगे देख लेते हैं, यहाँ पे सी बाय ए हो गया, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा आगे सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ पे प्लस सेवन और यहाँ पे माइनस सेवन गुना करेंगे, ठीक है, यही करना है, देख लेते हैं।
यहाँ पे एक चीज़ और आप लोग नोट कीजिएगा, क्या नोट करना सर, अब देखिए रूट टू और गुने रूट टू करते हैं तो क्या हो जाता है, सिर्फ टू निकल जाता है, निकल जाता है ना, आप लोग को पता होगा। और यदि आप लोग किए होंगे रूट सेवन गुने रूट सेवन करेंगे तो क्या निकल जाएगा, सेवन निकल जाएगा। तो यहाँ पे रूट सेवन गुने रूट सेवन करेंगे तो क्या निकल जाएगा, सिर्फ सेवन निकल जाएगा, ठीक है, रूट सेवन निकल जाएगा। और यहाँ पे भी सेवन है, सेवन तो सेवन, इसको भाग देंगे तो सेवन ही आ जाएगा। देखिए यहाँ पे भी दोनों तरफ शून्य के गुणनफल में भी दोनों तरफ क्या हो गया, बराबर हो गया, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। और यहाँ पे शून्य का योग हम लोग भी निकाले थे, वो भी हम लोग का बराबर हो गया। तो इस तरह से आप लोग पाँच नंबर का सवाल बिल्कुल समझ गए होंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा वो। और आप लोग चाहते हैं लिखना तो आराम से इसको लिख सकते हैं शुरू से लेकर अंत तक, ठीक है। चलिए आगे हम लोग चलते हैं छठे नंबर सवाल की ओर। आइए हम लोग करते हैं अब छठे नंबर सवाल। छठा नंबर सवाल दे रखा है, के का मान ज्ञात करें जिसके लिए समीकरण x square minus eight x plus k equal zero के मूल वास्तविक और समान है, ठीक है, बिल्कुल। तो छः नंबर दे के लिखेंगे, यहाँ पे छः नंबर दे के लिखना है, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे फिर क्या क्या समीकरण दे रखा है, एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस के इक्वल जीरो, ठीक है, जिसका मूल समान हो, कह रहा है इसका मूल वास्तविक समान है, तो जिसका मूल समान हो तो यहाँ पे लिखेंगे इसका जो है दे रखा है जो इसका मूल समान है, समान है, तो जिसका मूल समान हो तो उसके लिए सूत्र होता है बी स्क्वायर बराबर four sorry B square minus four A C equal zero होता है। तो बिल्कुल ये चीज़ आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब यहाँ पे देखिए ये हो गया ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी। ये चीज़ आप लोग को फिर से हमको पार्ट पढ़ाना पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आप लोग जानते होंगे ही होंगे, ठीक है। तो बी देखिए क्या हो जाएगा, माइनस आठ हो जाएगा, बी स्क्वायर है तो माइनस आठ हो जाएगा, तो माइनस आठ दे दिए, स्क्वायर लगा हुआ है स्क्वायर देंगे, फोर ए का मान क्या होगा, एक होगा, एक्स स्क्वायर है उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है तो एक देंगे, ठीक है, एक देंगे, एक्स है तो कुछ नहीं तो एक, ठीक। अब गुने यहाँ पर गुना लिख देते हैं, सी का मान के, तो यहाँ पर लिख दीजिए के इक्वल क्या, जीरो तो जीरो, कोई दिक्कत नहीं, आराम से बन जाएगा। देखिए आठ आठ को गुना करेंगे, आठ स्क्वायर को आठ गुने आठ तो क्या हो जाएगा चौंसठ, और माइनस माइनस खत्म हो जाता है। ये बात आप लोग अच्छी तरह जानते होंगे। अब यहाँ पे है फोर के हो जाएगा सिर्फ फोर के इक्वल जीरो, कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। अब इसको ये फोर के जो है इसको क्या करते हैं हम लोग, ये जीरो के मतलब इस साइड ले आते हैं, तो यहाँ पे क्या करते हैं इस साइड ले आते हैं, चौंसठ बराबर क्या हो जाएगा फोर के, ये माइनस में तो इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, ये दोनों को बराबर में तो इधर आके क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा, गुना में है तो इधर आके क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। फोर को इस साइड लाएंगे, के का मान निकालना, इसलिए हम लोग को क्या कह रहा था, के का मान ज्ञात करने के लिए ना, के का मान ज्ञात करते तो क्या करते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे के बराबर चौंसठ बटे चार, ये कट जाएगा, ठीक है, ये कट जाएगा सोलह चौके चौंसठ, तो के बराबर क्या निकल के आ गया, सोलह, यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप लोग के का मान निकालना था तो बिल्कुल इसी तरह से निकाला। देखिए यहाँ दिया हुआ था के का मान ज्ञात कीजिए, समीकरण x square minus eight x plus k equal zero के मूल वास्तविक और समान हो, तो जब मूल और वास्तविक मूल और वास्तविक समान हो तो क्या होता है, इसका मूल समान है, तो क्या लगाएंगे, सूत्र याद रखेंगे, b square minus four a c equal zero. तो बी का मान क्या हो गया, आठ हो गया, तो माइनस आठ स्क्वायर, यहाँ क्योंकि यहाँ पे माइनस लगा हुआ था तो माइनस आठ का स्क्वायर माइनस फोर, ये फोर पहले से दिया सूत्र में, फोर ए का मान एक और के का मान मतलब सी का मान के दे रखा इक्वल जीरो। तो क्या किए, एट का स्क्वायर कर दिए, माइनस फोर को के इसको मल्टीप्लाई किए तो फोर के आ गया इक्वल जीरो। तब चौंसठ था, फोर के था इधर, तो इसको बराबर की साइड में लाए तो ये प्लस में हो गया फोर के, और के का मान निकालना था तो के इधर रखे और चार को इधर भेज दिए, चार का के गुना गुना में था इसलिए इधर आ क्या हो गया भाग में, तो भाग में आया तो इधर क्या हो गया सोलह चौके चौंसठ कट के निकल गया के का मान क्या निकल गया, सोलह निकल गया। तो बिल्कुल आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे। चलिए आइए हम लोग देखते हैं सातवें नंबर सवाल को। चलिए सातवें नंबर सवाल समझिए। सातवां नंबर सवाल दे रखा है कि द्विघात समीकरण को हल करें, द्विघात समीकरण को हल करें मतलब द्विघातीय विधि से इसको हल भी करना होगा, ठीक है। Nine x square minus twelve x plus four equal का जीरो है, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। तब यहाँ पे पूछेंगे ए बराबर क्या होगा, तो क्या कहेंगे आप लोग, सर नौ होगा, ठीक है। यदि हम लोग बी बराबर पूछेंगे सर क्या होगा, माइनस ट्वेल्व होगा। यदि हम लोग सी बराबर पूछे तो क्या होगा सर, फोर होगा। ये चीज़ आप लोग अच्छी तरह से जानते होंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे कह रहा है द्विघात समीकरण के द्वारा हल करें, मतलब द्विघात समीकरण दिया है तो द्विघातीय विधि से हम लोग हल भी कर देते हैं इसको, ठीक है। तो द्विघात बराबर, तो यहाँ पे ए बी सी डी निकल गया, ए बी सी पता चल गया। तो हम लोग को क्या करना होगा, डी का मान निकालना होगा, डी का भी मान हम लोग को निकालना होगा। तो डी बराबर क्या जानते हैं, b square minus four a c जानते हैं, ठीक है। तो डी बराबर क्या हो जाएगा, बी का मान करते हैं माइनस बारह का स्क्वायर कर दीजिए, माइनस, क्योंकि माइनस में बारह था, ठीक है, यहाँ पे तो प्लस में है कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे माइनस बारह स्क्वायर कर दिए। अब four a c, four a का मान नौ और सी का मान चार, तो डी बराबर क्या हो जाएगा, बरबरे चौवालीस से एक सौ चौवालीस माइनस था, खत्म हो जाता है स्क्वायर करने के बाद, ठीक है, माइनस नौ चौके छत्तीस, छत्तीस चौके छत्तीस चौके एक सौ चौवालीस, एक बार ट्राई कर लेते हैं, छत्तीस चौक एक सौ चौवालीस, छः चौक चौबीस का चार, चार तीन बारह दो चौदह, एक सौ चौवालीस, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे डी बराबर निकल गया जीरो, निकल गया ना। चलिए ये तो हो गया, आगे हम लोग समझ लेते हैं। अब हम लोग को क्या करना है, एक्स बराबर निकाल लेना है। डी बराबर निकल गया क्या, जीरो निकल गया। तो अब हम लोग क्या करते हैं, एक्स बराबर निकाल लेते हैं। यहाँ पे एक्स बराबर, एक्स बराबर क्या सूत्र होता है आप लोग को पता होगा, minus B plus minus root D, ठीक है। ये द्विघात समीकरण आप लोग को समझा रहे, ये देखिए अब यहाँ पे आ जाएगा टू ए बटे का टू ए, ये चीज़ समझ गए। तो हम लोग निकाल रहे हैं यहाँ पे x बराबर, सूत्र याद नहीं होगा तो आप लोग सूत्र याद कर ले, minus B plus minus root under root D, ठीक है, और यहाँ पे बटे का टू ए। बिल्कुल इस पर हम लोग हल कर लेते हैं इसको फटाक से। कैसे हल करेंगे देख लीजिए। यहाँ पे माइनस बी, तो माइनस बी था तो बी का मान कितने दिया हुआ है, ट्वेल्व दे रखा है, यहाँ पे देख लीजिए ट्वेल्व है, तो यहाँ पे लिख लेंगे माइनस माइनस तो प्लस से हो जाएगा, उससे कोई बहस नहीं है, तो यहाँ पे लिख लीजिए सीधे प्लस, ठीक है, यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस, तो माइनस माइनस प्लस, तो प्लस माइनस यहाँ पे लिखेंगे प्लस माइनस, डी का मान जीरो बटे टू ए, टू ए, ए का मान, ए का मान कहाँ गया नौ, नौ तो गुने नौ, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए, बारह, ये तो रूट में जीरो है तो उसका कोई मायने नहीं, ठीक है। अब देखिए ऊपर में सीधे बच गया बारह, अब नीचे में बच गया अठारह, ठीक है, नौ दूना अठारह, तो दो छके बारह और छः तिरी तीन छके, सॉरी तीन छके अठारह, तो यहाँ बच गया दो बटे तीन। अब आप लोग को पूछेगा तो एक बार प्लस तो इसका प्लस माइनस का तो कोई मायने नहीं रहा, शून्य कभी पूछ दिया दो को, तो इसका दो एक्स बराबर दो अंक निकालना है तो थ्री बाय टू और दूसरा लिख देना है थ्री बाय टू, तो यही आप लोग का आंसर हो गया। तो ये द्विघात समीकरण से हल कर दिए, बिल्कुल इस चीज़ को आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे। डी निकाले फिर एक्स का मान निकाल दिए, ये सूत्र आप लोग को याद होना चाहिए। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं सातवें नंबर सवाल को। तो आइए फ्रेंड्स अब हम लोग देख लेते हैं आठवां नंबर सवाल। आठवां नंबर सवाल में दे रखा समांतर सीढ़ी टू फाइव एट एलेवन के प्रथम पद बीस पदों का योग ज्ञात करें। तो बीस पदों का योग ज्ञात करना, सबसे पहले यहाँ पे लिखते हैं अपन आठ और एपी का सीरीज दे रखा है, क्या दे रखा है टू फाइव एट अलेवन और ये कहाँ तक जाएगा, बीस पदों का योग ज्ञात करना, मतलब यहाँ बीस पदों का योग ज्ञात करना है, ठीक है, ये बीस तक लिख दिए, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए ए बराबर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। अब डी बराबर क्या हो जाएगा, डी बराबर क्या जानते हैं, ए टू माइनस का ए वन, ठीक है। तो डी बराबर निकल गया ए टू क्या फाइव, अब माइनस का टू, तो डी बराबर क्या निकल के आ रहा है थ्री, तो ये बिल्कुल समझ गए।
ठीक है, इसको ऐसे कर दिए ताकि दिख जाए हमको अच्छी तरह से। अब एन बराबर क्या दे रखा है भाई, ट्वेंटी दे रखा है, एन बराबर ट्वेंटी। तो हम लोग को निकालना है किसका, योग निकालना है, बीस पदों का योग निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे एस एन बराबर, योग निकालने के लिए सूत्र क्या जानते हैं, एस एन बराबर क्या जानते हैं, N by two into two A plus into N minus one into D, ये सूत्र जानते हैं। यदि आप लोग को याद नहीं होगा तो लिख लेंगे। एस एन के जगह पर हम लोग ट्वेंटी लिख देंगे और यहाँ पे एन है तो यहाँ भी लिखिए ट्वेंटी बटे का टू और यहाँ पे है टू, ए का मान हम लोग ऊपर ज्ञात किए हैं दो, तो दो, ठीक है। एन का मान बीस माइनस एक, डी का मान, डी का मान तीन, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक हल हो गया। चलिए एस ट्वेंटी बराबर काट दीजिए, दस दूना बीस, दस, यहाँ पर आ गया दो दूना चार, हल करते जाइए, यहाँ पर आ गया उन्नीस, ये बट ब, ब, इधर बच गया तीन, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, हल हो रहा है। अब यहाँ आप देख लीजिए एस ट्वेंटी बराबर लिखेंगे तो यहाँ पे एक चीज़ और कर लेते हैं, दस है तो दस ही रहने, यह प्लस है, सॉरी यहाँ प्लस छूट रहा था, प्लस प्लस देना है, ठीक है, दस है दस दिए। अब यहाँ आप देख लीजिए फोर प्लस, अब नौ तीय उन्नीस तीय संतावन, इसको ये दोनों गुना होगा तो उन्नीस तीय संतावन, ठीक, एक लाइन और, कोई दिक्कत नहीं, टेन, तो यहाँ आप देख लिया जाए संतावन और चार कितने हो जाएगा, तो कहेंगे सर इकसठ हो जाता है, तो एस ट्वेंटी बराबर निकल के आ जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए ये दोनों गुना हो जाएगा, इकसठ गुने दस, तो इकसठ गुने दस तो मतलब छः सौ दस, तो ये आपका आंसर हो गया। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं नब्बे नंबर सवाल। नब्बे नंबर सवाल दे रखा है यहाँ पे फ्रेंड्स, आप लोग अच्छी तरह से देखेंगे। उस समांतर श्रेणी का पदांतर ज्ञात कीजिए जिसका ग्यारहवां पद अड़तीस है। चलिए नौ नंबर लिखेंगे, ग्यारहवां पद, ग्यारहवां पद बराबर अड़तीस और तथा सोलहवां पद जो है तिहत्तर दे रखा है। सबसे पहले आप एक चीज़ क्लियर कर लीजिए, ग्यारहवां पद है तो ग्यारहवां पद को कैसे लिखेंगे, ग्यारहवां पद को लिखते हैं ए प्लस टेन डी, आप लोग ये अच्छी तरह से जानते होंगे, बराबर क्या हो जाएगा अड़तीस। इसको इक्वेशन फर्स्ट कर लीजिए। अब यहाँ पे है सोलहवां पद, सोलहवां पद, सोलहवां पद बराबर कितने दे रखा है सेवेंटी थ्री, लिख लीजिए सेवेंटी थ्री। अब यहाँ पे सोलहवां पद को कैसे लिखेंगे, ए प्लस फिफ्टीन डी लिखेंगे, ये चीज़ आप लोग जानते हैं, तिहत्तर बराबर तिहत्तर लिख लेंगे, ठीक है। अब ये समीकरण लिख लीजिए सेकेंड। अब यहाँ पे कह रहा है कि उस समांतर श्रेणी का पदांतर ज्ञात कर ज्ञात करें जिसका ये पद दे रखा है और ये पद दे रखा है, मतलब हम लोग को कह रहा है डी ज्ञात करने के लिए, ठीक है। पदांतर का मतलब होता है डी ज्ञात करें, ठीक। तो यहाँ आप देख लीजिए दो समीकरण निकाल लिए हम लोग, तो यहाँ आप लिखेंगे समीकरण, देखिए समीकरण आप लोग को दिख रहा है दोनों, समीकरण एक तथा दो से, एक तथा दो से, ठीक। समीकरण एक क्या है, ए प्लस टेन डी बराबर अड़तीस, ठीक है, और दूसरा समीकरण है ए प्लस फिफ्टीन डी बराबर का सेवेंटी थ्री, ठीक। इसको कर लीजिए, जहाँ जहाँ प्लस है वहाँ वहाँ माइनस कीजिए और जहाँ माइनस है वहाँ प्लस कर दीजिए, तो ये ये ख़त्म, ठीक है। यहाँ पे देखिए इस प्लस वाले सिंबल को बंद कीजिए, अब ये वाला काम करेगा जो दिए हैं, ठीक है, प्लस है तो इसलिए माइनस दिया। अब माइनस प्लस प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, और माइनस करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस फाइव डी बराबर। अब यहाँ पे इसको माइनस कर लीजिए, यहाँ आठ है यहाँ तीन है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे पाँच, ठीक है, इसको माइनस कर लीजिए पैंतीस हो जाएगा, ठीक है, तो ये माइनस में ही आ जाएगा। तिहत्तर में से अड़तीस घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, पैंतीस बच जाएगा। तो चलिए ये माइनस माइनस कैंसिल, ठीक है, और डी बराबर लिख लेंगे, ये डी इधर है, ये मतलब गुना में क्या है पाँच है, तो बराबर की साइड में भेजेंगे तो पैंतीस बटे पाँच हो जाएगा, तो डी बराबर निकल आ जाएगा सात पचे पैंतीस, तो डी बराबर निकल गया सात। तो क्या हो क्या हो गया, नौ नंबर का प्रश्न बन गया। बिल्कुल आसान तरीका से आप लोग समझ भी गए होंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। आप चाहे तो इसको पॉज करके लिख सकते हैं, नहीं तो आप लोग का मन मर्जी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं हम लोग दसवें नंबर सवाल। ये फ्रेंड्स अब हम लोग देख लेते हैं दसवें नंबर सवाल। दसवें नंबर सवाल चकाचक दे रखा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, इसमें बनाने में कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। सबसे पहले समझ लीजिए पी का मान ज्ञात करें। पी का मान ज्ञात करना है, यहाँ पे तीन बिंदु दे रखा है, ठीक है, तीन बिंदु दे रखा है। सबसे पहले बिंदु यहाँ पे दे रखा है, यहाँ से एक रेखा बना लेते हैं। इस तरह का सवाल है, सबसे रेखा बना लीजिए पी और क्यू। बिंदु ए जो है यहाँ पे बिंदु ए कर देते हैं, ठीक है, पी क्यू कर दे। अब पी क्यू पहला जो यहाँ पे दे रखा है थ्री और पी, इसको यहाँ रख दिए, और ये वाला जो है पी और फाइव इसको यहाँ लिख देंगे, और थ्री और पी जो है यहाँ लिख दिए। सॉरी यहाँ पे जो थ्री और पी नहीं होगा, यहाँ पे ए बड़ा हो, ए वाला मान क्या है जीरो और टू है, ठीक है, ये लिख दिए। अब लिखने के बाद हम लोग ये मान के लिख दिए हैं, ठीक है, तो यहाँ पे मान के लिखे हैं तो लिख दीजिए ना, यहाँ पे मानिए के लिखे हैं तो लिखेंगे यहाँ पे फिर माना कि माना कि p बराबर थ्री और p, जिसको हम लोग इधर मान लेते हैं एक्स वन और वाई वन, ठीक है। अब q बराबर हम लोग माने हैं p बाय पी और फाइव, ठीक है, इसको मान लेते हैं एक्स टू और वाई टू, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ रहा है। और a जो है हम लोग का, a जो दे रखा है, a को हम लोग क्या मान लेते हैं, a जो दे रखा है जीरो और टू, तो ये क्या है x मान लेते हैं इसको, ठीक है, और इसको y मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, इस तरह से बना लिए। ये तीनों बिंदु जो है समदूरस्थ है, और कह क्या रहा है, इस दो तीनों बिंदु समदूरस्थ है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे ये तीनों बिंदु, ये तीनों बिंदु समदूरस्थ है, दूरस्थ, ठीक है, यहाँ तक लिख लिए। अब समदूरस्थ है तो यहाँ पे हमको कह रहा है पी का मान ज्ञात करने के लिए, तो भाई पी का मान ज्ञात करने के लिए बिल्कुल देखिए समझना होगा। सबसे पहले क्या करेंगे, ये दोनों के बीच का दूरी जो है बराबर होगा, जितना पी से लेके ए तक होगा उतने ही पी से लेके क्यू तक होगा। तो ये दोनों का दूरी ज्ञात कर लेंगे तो पता चल जाएगा आराम से कि कितना पी का मान है, ठीक है। इसलिए हम लोग लिखेंगे पी ए बराबर क्यू ए, दोनों बराबर होगा, जितना पी से ए तक का दूरी होगा उतना ही क्यू से ए तक का दूरी होगा, ठीक है। इसलिए तो समदूरस्थ वाला सूत्र लगाते हैं, आराम से इसको बना लेते। क्या करते हैं, इसको इससे घटाते हैं और इसको इससे घटाते हैं और इसको इससे घटाते हैं, इसको इससे घटाते हैं, ठीक है। घटाने के बाद पी का मान निकल जाएगा। देखिए सूत्र कैसे है देख लिया जाए। सूत्र यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा साफ साफ लिखना है ये वाला सवाल में। एक्स वन माइनस एक्स लिखेंगे स्क्वायर प्लस कर देंगे यहाँ पे y one minus y two लिखेंगे, चलिए वाई वन माइनस वाई, ठीक है, x one minus x y one minus y का होल स्क्वायर बराबर करके इधर लिखेंगे, दोनों बराबर होना चाहिए पी ए और क्यू ए। तो क्यू एम देखिए, तो यहाँ पर लिखेंगे, फिर हम सूत्र लिखेंगे एक्स टू माइनस एक्स का स्क्वायर, ठीक है, plus y two, y two minus y one का स्क्वायर, सॉरी वन का नहीं सिर्फ वाई का स्क्वायर, ठीक है। चलिए ये बात क्लियर हो गया, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। चलिए आज ये थोड़ा सा ये देख लीजिए, इसको थोड़ा सा नीचा करते एक बार फील कर लेंगे तो बेटर होगा। चलिए यहाँ पे एक्स वन देखिए, एक्स वन क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, तो यहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो गया थ्री, ठीक है, थ्री। अब माइनस है, माइनस लगाइए, एक्स का मान, एक्स का मान क्या हो गया जीरो, तो zero plus y one, y one का मान पी, तो यहाँ पे देंगे पी माइनस, अब यहाँ पे वाई, वाई का मान दो, तो यहाँ पे देंगे दो, इसका होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर खत्म, होल स्क्वायर दे दिया। अब यहाँ पे देख लिया जाए भाई, यहाँ पे देख लो, यहाँ पे थोड़ा सा रूट लगा दो पहले, x two, x two, x two, x two का मान पी, तो लिखिए पी माइनस एक्स का मान, एक्स का मान, एक्स का मान जीरो, तो यहाँ पे देंगे जीरो का स्क्वायर, ठीक है, plus y two, y two, y two, y two, ये हो जाएगा फाइव, लिखिए five minus minus y, y का मान टू, लिखिए टू का स्क्वायर, ठीक है, क्लियर हो गया, ये चीज़ भर लिए। अब आराम से बना सकते हैं, तो जी सर बना सकते हैं।
चलिए यहाँ पे बनाने की कोशिश किया जाए। अब ये स्क्वायर है तो ये रूट दोनों ख़त्म हो जाएगा, ये रूट दोनों ख़त्म, ठीक है, स्क्वायर ख़त्म तो ये दोनों रूट ख़त्म हो गया। अब हम लोग क्या करते हैं, तीन का स्क्वायर करते हैं, यहाँ पे तीन का स्क्वायर, यहाँ पे इसका तो स्क्वायर होगा नहीं, जीरो का स्क्वायर होगा नहीं, तीन का स्क्वायर बच गया। अब ये जीरो का स्क्वायर करना बना करना बात बराबर है, ठीक है, प्लस अब यह बच गया पी माइनस टू का स्क्वायर होल स्क्वायर बराबर, यहाँ पे देख लिया जाए कुछ बचा हुआ है, सिर्फ पी स्क्वायर बचा हुआ है, जीरो का स्क्वायर करने से ना करने से कोई फायदा नहीं। फाइव यहाँ पे हो जाएगा, फाइव में से दो जाएगा तो क्या हो जाएगा, फाइव में से टू माइनस होगा तो क्या हो जाएगा, थ्री, स्क्वायर लगा हुआ है, स्क्वायर लगा दीजिए, हटाइए ये ये रूट, ये रूट ख़त्म, बिल्कुल ख़त्म हो गया, काट सकते हैं वैसे कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए यहाँ पे थोड़ा सॉल्व कर लीजिए, तीन का स्क्वायर करेंगे नौ प्लस, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा बच्चे घबरा जाते हैं, यहाँ पे पी का स्क्वायर नहीं करना है, यहाँ पे A plus B, A minus B का होल स्क्वायर पे तोड़ते हैं, ठीक है। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, इसको मान लेते हैं सिंपल सी, चुपचाप मान लीजिए ए और इस यहाँ पे माइनस लगा के बी मान लीजिए। अब एल होल स्क्वायर कीजिए तो जानते हैं क्या जानते हैं, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब P square minus sorry plus करते हैं, plus A square plus B square, B square मतलब टू का स्क्वायर माइनस टू ए का मान P B, two A B, B का मान टू, देखिए तो हो गया A square plus B square plus two A A B B दे दिए, बराबर है, बराबर कीजिए पी स्क्वायर प्लस नौ, पी स्क्वायर प्लस नौ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ये नौ ये नौ खत्म, पी स्क्वायर पी स्क्वायर बराबर में कट जाता, प्लस माइनस नहीं देखा जाता, ठीक है। अब यहाँ पे बच गया दो का स्क्वायर किए चार माइनस, यहाँ पे गुना कर दीजिए तो फोर पी बच गया, बराबर में इधर कुछ नहीं तो जीरो, ठीक है। अब ये माइनस में फोर पी है तो क्या करते हैं हम लोग, इसको बराबर की इस साइड में ले आते हैं फोर पी को, तो इधर फोर, इधर जाके बराबर के माइनस फोर पी को इधर बराबर की साइड में लाएंगे तो क्या हो जाएगा फोर पी, ठीक है। यदि हम लोग पी का मान निकालना चाहेंगे तो पी बराबर क्या हो जाएगा फोर बटे फोर, इधर गुना में तो इधर आके क्या हो जाएगा भाग में, तो एक आ जाएगा, फोर चार चार कट जाएगा, पी बराबर क्या निकल गया एक निकल गया। तो यही कह रहा था निकालने के लिए, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, बिल्कुल समझ गए होंगे। तो वीडियो को भैया लाइक जरूर कीजिएगा, बड़ा मेहनत से आप लोग के लिए बना रहे हैं, ठीक है, लाइक ज़रूर करना है। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं ग्यारह नंबर सवाल। आइए अब हम लोग देख लेते हैं ग्यारह नंबर सवाल, बिल्कुल आसान है, आसान तरीका से इसको सॉल्व भी करते हैं, आसान तरीका से आप लोग को समझाते हैं। देखिए यहाँ पे दे रखा है ग्यारह नंबर में बिंदु P, बिंदु P जो है एक और माइनस दो है और Q तीन और चार है को मिलाने वाले रेखा, दो रेखा है, पहले दो रेखा खींच लेते हैं।
दो रेखा खींच दिए, ये बिंदु P और ये बिंदु Q, तो P बिंदु दे रखा है वन और माइनस टू, ठीक है, Q बिंदु दे रखा है माइनस थ्री और चार। ये बात क्लियर हो गया, हजम हो गया, पच गया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। मिलाने वाली रेखाखंड पी क्यू, पी क्यू हो गया, को एक अनुपात दो के अनुपात में अंतः विभाजित करता है। इस दोनों रेखा को जो है विभाजित करता है कितना, एक अनुपात दो में विभाजित करने वाला एक बिंदु है। तो कुछ नहीं बिंदु है तो अपने मन से आर लिख दिए। मिलाने वाला अंतः विभाजित करने वाला बिंदु का निर्देशांक ज्ञात कीजिए। देखिए निर्देशांक ज्ञात करना बिल्कुल आसान है, आसान तरीका से हम आपको बताते हैं। अब यहाँ पे कितने अनुपात में इसको बांट रहा है, एक अनुपात दो, इधर एक और इधर दो दे दीजिए। अब यहाँ पे इसका कुछ नाम दे दीजिए एम वन और इसका नाम देते हैं एम टू। क्लियर कट बाबू, तो जी सर क्लियर कट हो गया। तब देखिए लिखेंगे माना कि पी बराबर, यहाँ पे क्लियर, यहाँ नीचे लिखते हैं, ठीक है, पी बराबर क्या माने एक और दो माइनस दो को क्या मान लेते हैं, एक्स वन और वाई वन मान लेते हैं, ठीक है। ऐसे लिखा नहीं जाता, ठीक है, ऐसे लिख दिया हम वन। क्यू बराबर देखिए माइनस थ्री और फोर, इसको मान लेते हैं एक्स टू और वाई टू, ठीक है जी सर, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे एक और चीज़ क्लियर कर लेते हैं, एम अनुपात एम टू क्या दे रखा है, एक और अनुपात दो दे रखा है। चलिए अब यहाँ पे आ जाते हैं विभाजन सूत्र से। विभाजन सूत्र से क्या कह रहा है, बिंदु आर का बिंदु विभाजित करने वाले बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करें, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे लिखेंगे बिंदु विभाजित करने वाला बिंदु तो आर एन है, तो बिंदु आर का निर्देशांक, निर्देशांक वाला सूत्र आप लोग को याद होगा, विभाजन सूत्र निर्देशांक, ठीक है। अब यहाँ पे सूत्र नहीं लिखेंगे, यहीं पे नीचे हम लिखेंगे तो आप लोग समझ जाइएगा। देखिए विभाजन सूत्र जो होता है हम आपको बताते हैं, M one X two plus M two X one बटे M one plus M two, बिल्कुल सिंपल सा सूत्र है, बराबर M one Y two plus M one M two sorry M two Y one, ठीक, बटेगा M one plus M two. Clear हो गया, यहाँ तक समझने में किसी को कोई दिक्कत नहीं। देखिए थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एम वन, एम वन क्या है, यहाँ पर देखिए एम वन क्या दे रखा है, एम वन, ये एम वन हो गया, एम टू हो गया, तो एम वन क्या दे रखा है एक, तो यहाँ पर लिखेंगे फटाक से एक लिखिए, गुना है, गुना का चिन्ह दीजिए, एक्स टू बाबू साहब एक्स टू माइनस थ्री, तो यहाँ पर देंगे माइनस थ्री प्लस का symbol plus M two M two M two M two M two तो टू हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए X one X one X one X one one हो जाएगा, गुने का एक।
एम वन, एम वन और टू, तो ये एक प्लस दो लिख दीजिए, सिंपल सी बात है। यहाँ पे एम वन, एम वन यहाँ पे देखिए एम वन लिखे हैं, एम वन का मान एक गुने वाई टू, चलिए Y two Y two Y two Y two four है, चलिए फोर लिख दिए, एक गुने फोर फोर। अब यहाँ पे देख लिया जाए, इसका हो गया M two M two M two दो, M one Y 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 one जो यहाँ पे माइनस दो दे रखा है, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम लोग माइनस दो लिख सकते हैं, गुने का दो। चलिए यहाँ पे ये और यहाँ पे एक प्लस दो हो ही जाएगा। चलिए यहाँ पे दिख रहा होगा आपको एक प्लस दो हो गया। आइए अब हम लोग यहाँ पे इसको हल कर लेते हैं, ठीक है। इसको गुना करेंगे तो इसको गुना करेंगे तो माइनस तीन प्लस दो, इसको गुना करेंगे दो बटे का तीन बराबर इधर चार दूना आठ प्लस इधर क्या हो जाएगा चार दूनी दो दूनी चार माइनस का चार, एक एक प्लस दो क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। अब यहाँ आप देख लिया जाए, सिंपल सी बात है, माइनस तीन और माइन दो में माइनस होगा तो क्या हो जाएगा माइनस तीन और माइनस माइनस तीन प्लस दो प्लस माइनस माइनस तो क्या हो जाएगा माइनस का एक बटे तीन, ठीक है। यहाँ आप देख लीजिए, यहाँ प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो माइनस क्या हो जाएगा चार बटे तीन, तो ये समदूरस्थ दो बिंदु हो गया, ठीक। आर का जो निर्देशांक होगा यहाँ पर लिख देते हैं, आर का निर्देशांक, निर्देशांक बाबू क्या हो जाएगा एक बटे तीन और चार बटे तीन, ये आंसर हो गया। बिल्कुल आप लोग समझ गए होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग देख लेते हैं बारह नंबर सवाल। ये अब हम लोग देख लेते हैं बारह नंबर सवाल। बारह नंबर सवाल बिल्कुल इजी है, इसको आसान तरीका से समझ सकते हैं। कह रहा है समलंब चतुर्भुज ए बी सी डी का समलंब चतुर्भुज पहले बनाना होगा भाई, इस आपको समझाने के लिए, ठीक है। सबसे पहले समलंब चतुर्भुज देख लीजिए, हम यहाँ पे बिना स्केल के बना रहे हैं, आप लोग वहाँ स्केल से बनाएंगे, ठीक है। कुछ इस प्रकार से आप लोग स्केल का सहायता ज़रूर लें, ठीक है। हम बिना स्केल का खींच देते हैं आप लोग को समझाने के लिए, ठीक, क्लियर हो गया। यहाँ पे लिख दिए एक समलंब चतुर्भुज बना लिए जिसका नाम देते हैं ए बी और क्या है A B C D, C और डी। अब यहाँ पे काट क्यों दिए आप आपको समझाते हैं। आप देखिए यहाँ पे कह रहा है ए समलंब चतुर्भुज A B C D, A B C D दे दिए और विकर्ण ए सी, जिसका विकर्ण जो है ए सी है, इसका क्या विकर्ण है, इस ये ए बी सी डी चतुर्भुज का विकर्ण क्या हो गया ए सी हो गया, तथा बी डी हो गया, ये क्या हो गया विकर्ण हो गया, ये क्रॉस जो जा रहा है ये विकर्ण हो गया, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। और ओ प्रतिच्छेद करता है तो यहाँ पर लिख दिए ओ, क्लियर हो गया।
जहाँ ए बी जो है, जहाँ ए और बी, जहाँ ए बी इसके बराबर है और ये डी सी के बराबर है, ठीक है, ए बी समानांतर डी सी ये होना चाहिए, ठीक है, बराबर है इसके इसके। तो सिद्ध करना है कोण D O C, D sorry कहाँ गया, डी ओ ओ सी और कोण ए ओ बी समरूप है, बिल्कुल यही चीज़ हम लोग को सिद्ध करना है। तो चलिए हम लोग लिख लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे हल करके, बारह नंबर में हल करके, ये थोड़ा सा इसमें लिखना ज़रूरी होगा, ठीक है। लिखेंगे समलम, समलम चतुर्भुज, चतुर्भुज sorry A B C D, A B C D है, ए बी सी डी जिसमें, जिसमें ए नंतर सी डी है, ठीक है, है और, और क्या दे रखा है, और विकर्ण जो दे रखा है उसको भी लिख लीजिए, विकर्ण, विकर्ण ए सी तथा क्या है बी डी, ठीक है, परस्पर, परस्पर ओ पर प्रतिच्छेद, प्रतिच्छेद करता है, करता है। तब यहाँ पे जो दे रखा है तथा यहाँ पे एक चीज़ और दे रखा है, उत्पत्ति जो है, उत्पत्ति, उत्पत्ति क्या चीज़ का हो रहा है, ए बी दे रखा है, C D sorry D C दे रखा है। सिद्ध करना क्या हमको, सिद्ध करना है यहाँ पे ये हो चीज़ लिखिए देना जरूरी है, यहाँ पे लिखेंगे सिद्ध करना है, क्या करना है देख लेते हैं। त्रिभुज D O C, D O C, D O C, D O C और त्रिभुज ए ओ बी, ठीक है, यही सिद्ध करना है, बिल्कुल समझिए। अब डी ओ सी त्रिभुज और ए ओ बी त्रिभुज को सिद्ध करना है, ठीक है। अब देखिए आपको हम कुछ चीज़ करते हैं। देखिए ये जो है ए, ये, ये जो है एकांतर कोण हो गया किसके, इसके, ये सी के। अब यहाँ पे देख लीजिए एकांतर कोण हो गया, और ये यहाँ पे तो हम इसके कोण के कुछ पहले नाम देते हैं, ये कोण एक ले लेते हैं, ये कोण दो हो गया, और ये कोण ये कोण तीन हो गया और ये कोण चार हो गया, यहाँ पे भी एक कोण हो गया जिसको आप पाँच बोल सकते हैं, यहाँ पे एक कोण हो गया, छः हो गया, ठीक है, एंगल दे दिए, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे आता है बात, यहाँ पे देखिए ये दोनों एकांतर कोण हो गया और ये दोनों भी तीन और चार जो कोण है, तीन चार कोण क्या हो गया, एकांतर कोण हो गया, सॉरी तीन और चार, हाँ एकांतर कोण ही हो गया, ठीक है। और ये पाँच और छः क्या हो गया, शीर्षाभिमुखी कोण हो गया। तो चलिए हम इसको अच्छी तरह से बनाते हैं। सबसे पहले लिखेंगे कोण एक बराबर, कोण एक बराबर, ये दोनों त्रिभुज में देखिए सिद्ध करना है, जिसमें उसी में देखिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर लिख लीजिए, पहले सिद्ध करने के बाद लिखिए त्रिभुज डी ओ सी तथा त्रिभुज ए ओ बी में, इसलिए करके, ठीक है, कोण ए बराबर क्या लिखेंगे, कोण दो, कोण एक बराबर कोण दो, क्यों, क्योंकि एकांतर कोण बराबर होते हैं आपस में, एकांतर कोण है इसलिए बराबर होंगे, ठीक है। इधर घेर के अब कोण पाँच और कोण छः, देखिए कोण छः, पाँच और छः, पाँच और छः क्यों बराबर है, क्योंकि ये दोनों शीर्षाभिमुखी कोण है, आप लोग को पता होगा शीर्षाभि शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है, यहाँ पे ये हो गया। चलिए अब देखते हैं कोण तीन और चार, कोण और तीन और चार बराबर इसलिए है क्योंकि ये एकांतर कोण है, एकांतर कोण है इसलिए ये बराबर है। जब ये सारा कोण बराबर है तो इसलिए यहाँ पर लिखेंगे कि कोण डी ओ सी समरूप है ए ओ बी में, ठीक है, ए और बी के, क्यों, कैसे कैसे बराबर है, तो यहाँ पर लिख देंगे ए ए समरूपता से, समरूपता से। देखिए ये कोण बराबर है इसके, कोण ए, ये कोण एक इधर जो लिखे कोण इसके इसके बराबर है, ये वाला कोण ये वाला कोण बराबर है, तीन कोण बराबर है चार के इस वाले कोण के और ये वाला कोण इसके बराबर है, तो मतलब दोनों क्या है समरूप है। यही पूछ रहा था कि दोनों जो है समरूप है, सिद्ध करना है कि दोनों समरूप हैं, तो इस तरह से समरूप है आप लोग दिखा सकते हैं, क्योंकि कोण एक और कोण दो जो है एकांतर कोण है और पाँच और छः जो है क्या है शीर्षाभिमुखी कोण है और तीन और चार एकांतर कोण है। यहाँ पे बिल्कुल ये बता दिया था ये प्रतिच्छेद करता है डी सी बी कर्ण है, तो क्लियर कब हो गया, यहाँ पे इसको आराम से बना सकते हैं। चलिए देखते हैं अब तेरह नंबर सवाल को। ये अब हम लोग करते हैं तेरह नंबर सवाल। तेरह नंबर सवाल जो बिल्कुल इजी दिया गया, बस एक मिनट लगेगा आप लोग को समझने में। देखिए सिद्ध करे कि त्रिज्या के बराबर जीवा वृत्त के केंद्र पर, सिद्ध करे त्रिज्या के बराबर जीवा वृत्त के केंद्र पर 60 डिग्री का कोण बनाता है। बिल्कुल समझिए आप लोग को, एक एक बात समझिएगा। पहले सबसे पहले एक त्रिज्या, सॉरी क्या करते हैं, वृत्त बना लिए, ये कोई एक वृत्त बना लिया, ठीक है, और उसके केंद्र पर, उसके केंद्र पर जो है त्रिज्या के बराबर, तो मतलब सिद्ध करें एक त्रिज्या के बराबर वृत्त का जीवा है। तो यहाँ से यहाँ एक त्रिज्या है और इसका जो है जीवा भी दिया है, ठीक है, और जीवा दे रखा है ये वाला, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, त्रिज्या हो गया, और ये क्या हो गया, ये जीवा हो गया। वृत्त में आप लोग को पता है ये पूरा रहे तो जीवा और आधा रहे तो त्रिज्या, तो ये जीवा हो गया। तो यहाँ पे ये कितने डिग्री का कोण बनाता है, साठ डिग्री का कोण बनाता है। एक यहाँ से भी मिला दिए, ये ओ ए, फिर यहाँ पे हम बी भी रख सकते हैं, ठीक है। और देखिए ये ए हो गया, इसको भी ए रखिए और इसको भी ए रखिए, कोई दिक्कत नहीं, इस तरह पिक्चर ड्रॉ कर लेना। अब देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन था, सिद्ध करे वृत्त का त्रिज्या, वृत्त का त्रिज्या जो ए ओ ए दे रखा है, वो ये क्या हो गया, त्रिज्या हो गया, और वृत्त के त्रिज्या के बराबर जीवा भी था तो जीवा भी बराबर कर दिए और यहाँ से इसको मिला दिए, तो ये भी क्या हो गया, त्रिज्या हो गया, ये भी त्रिज्या हो गया, ये भी क्या हो गया, जीवा हो गया। जितना त्रिज्या उतना क्या है, जीवा है, तो ये भी त्रिज्या जो है ये भी इतना ही बराबर है, कोई दिक्कत नहीं, अपने मन से हम ड्रॉ किए। आइए अब हम लोग समझते हैं, यहाँ पे कुछ भाषा लिखना होगा, पहले उस भाषा को समझिएगा तब आप लोग को पता चलेगा। तो लिखेंगे यहाँ पे तेरह, लिखेंगे माना कि, पहले भाषा समझिए, माना कि, माना एक वृत्त, वृत्त की त्रिज्या, त्रिज्या ओ ए, ठीक है, तथा, तथा त्रिज्या, त्रिज्या के बराबर, भाषा बिल्कुल लिखना इस क्वेश्चन में जरूरी है, बराबर, बराबर एक जीवा है, एक जीवा है, जीवा है, ठीक है, तथा केंद्र, केंद्र से वृत्त की दूरी, दूरी समान, समान होती है, होती है। अब देखिए ओ ए जो है, ओ ए, ओ ए बराबर क्या हो जाएगा, ओ बी हो जाएगा, ओ बी हो जाएगा, क्योंकि केंद्र से यहाँ तक का ये जो है त्रिज्या दे रखा है और उतने दे रखा है, ये क्या बराबर है दोनों, ये वाला यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, ये दोनों बराबर है, तब यहाँ से यहाँ भी बराबर होगा, क्योंकि त्रिज्या जो है किसी भी वृत्त का त्रिज्या आपस में बराबर होता है। मान लीजिए इधर एक त्रिज्या, एक इधर त्रिज्या, एक इधर त्रिज्या, लेकिन इसका जो है सब बराबर होता है, ठीक है। केंद्र से लेकर परिधि तक का दूरी जो होता है बराबर होता है सबके, तो ओ ए जितना होगा उतने क्या होगा, ओ बी होगा। क्लियर हो गया। चूंकि इसी प्रकार अब हम एक लाइन और लिखेंगे यहाँ पे, ध्यान समझिएगा। चूंकि इस प्रकार इस प्रकार बना भुजा ओ ए ओ ए बराबर होगा ओ बी के और ए बी के, ए बी है, नहीं समझे। तो ये जो है वृत्त से जो त्रिज्या बना हुआ दिया हुआ था वो बराबर है किसके, जीवा के, ये जीवा के बराबर है, तो ये भी जीवा के बराबर है, तो ओ ए बराबर क्या हो जाएगा, ओ बी, ओ बी, और ओ बी बराबर क्या हो जाएगा, ओ और बी बराबर क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा। तो मतलब सब बराबर है। तो ये त्रिभुज का जो है सब कोण बराबर है, ए ए ए जो है ये सभी बराबर है, बिल्कुल समझ गए। तो अतः वो, अतः एक और चीज़ समझ लीजिए, अब बिल्कुल समझ आ गया, अब आ गया। अतः बना त्रिभुज जो है क्या होगा, त्रिभुज बना त्रिभुज समबाहु है, समबाहु त्रिभुज है, ठीक है। तो हम जानते हैं, एक और लाइन लिख लेते हैं, हम जानते हैं, जानते हैं समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण, प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है। यही सिद्ध करना था, हो गया सिद्ध, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। क्लियर आप लोग समझ गए होंगे। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं चौदह नंबर सवाल को। तो आइए अब हम लोग देख लेते हैं चौदह नंबर सवाल, बिल्कुल इजी है, आसान तरीका से हम आपको बताते हैं। देख लीजिए चौदह में दे रखा है टेन ए बराबर, टेन ए बराबर क्या दे रखा है, एक दे रखा है चौदह नंबर में। तो सिद्ध क्या करना है, तो सिद्ध करना इधर हम लिख लेते हैं, सिद्ध करने सामने सही रहेगा बराबर में। सिद्ध करना है टू साइन ए और कॉस ए बराबर एक, यही सिद्ध करना है। टू साइन ए बराबर two sine A cos A बराबर एक सिद्ध करना है, और दे रखा क्या, टेन ए बराबर एक दे रखा है, ठीक है, सिद्ध करना है। तो चलिए हम लोग इसको थोड़ा सा मॉडिफाइड कर लेते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे टेन ए बराबर क्या दे रखा, एक दे रखा है, ठीक है, एक दे रखा, ऐसे ही लिखना आप लोग को, ठीक है। तो टेन ए बराबर टेन थीटा बराबर क्या हम लोग जानते हैं, पी बाय बी जानते हैं, तो इसके नीचे कुछ नहीं तो एक। अब इससे क्या पता चलता है, इसके नीचे कुछ नहीं तो एक, ठीक है, पी का जो मान है वो एक है और बी का जो मान है एक है। तो यहाँ पे एक चीज़ कर लीजिएगा आप लोग भी, ये चीज़ क्लियर हो जाता है, पी बराबर एक हो गया और बी बराबर क्या हो गया, एक हो गया। तो बचा क्या है भाई, एच बराबर, तो चलिए एच बराबर पहले निकालिए फटाक से। यहाँ आप देखते हैं एच बराबर क्या हो जाता है, root under P square plus का बी स्क्वायर, यही ना, कोई दिक्कत नहीं। तो बात तो बराबर है, यहाँ पे करेंगे पी का भी मान एक और बी का भी मान एक, एक का स्क्वायर एक ही हो जाता है, तो एक एक क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो एच बराबर क्या निकल गया, रूट टू निकल गया। रूट टू को बाहर से निकालना नहीं हम लोग को, ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गया। तो यहाँ पे एच बराबर अब हम लोग लिख लेते हैं रूट टू निकल गया, क्लियर हो गया बाबू साहब, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। अब आ जाइए इधर से इसको प्रूव करते हैं, जो दे रखा है दो साइन ए कॉस ए बराबर एक, तो यहाँ पर लिखेंगे टू, टू की जगह two sine A sine theta बराबर, साइन थीटा बराबर क्या होता है, गुने का पी बाय एच, ठीक है, कॉस, तो कॉस बराबर क्या होता है, तो कॉस बराबर कॉस थीटा बराबर, तो यहाँ पे कॉस थीटा बराबर हो जाता है बी बाय एच, ठीक है, और बराबर इधर है एक, तो बराबर एक को लिखते चलिए, कोई दिक्कत नहीं है, प्रूव करना है आज तुरंत हो ही जाएगा। देखिए यहाँ पे लिखेंगे दो गुने पी का मान एक बटे एच का मान रूट टू गुने बी का मान कहते हैं एक और एच का मान रूट टू, ठीक है। ऊपर वाले ये इसको इससे गुने कर दीजिए, टेंशन ही खत्म हो जाएगा। ऊपर वाला दो गुना हो जाएगा, उससे एक से दो हो गया और नीचे क्या हो गया रूट टू और गुने एक बटे रूट टू, गुना कर दीजिए। दो को ऊपर से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, और रूट टू रूट टू गुना होगा तो क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, दोनों खत्म हो गया, बच गया एक, तो निकल गया एल एच एस एक इधरो और एक इधरो, तो एल एच एस बराबर एल एच एस बराबर आर एच एस, प्रूव्ड हो गया। तो बिल्कुल ये चीज़ आप लोग समझ गए होंगे। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं पंद्रहवां नंबर सवाल जो कि आखिरी है। ये अब हम लोग कर लेते हैं पंद्रह नंबर सवाल, बिल्कुल आसान है। इसको हम इसमें कह रहा है मान निकालना है, ठीक है, मान निकालना है। सबसे पहले इस सवाल को हम यहाँ पे लिख लेते हैं। पंद्रह नंबर सवाल, two into sine square forty five degree plus cos square forty five degree बटे का है tan square thirty degree plus cos square ninety degree, इस सब का मान निकालना है, बिल्कुल आसान है। तो मान निकालना है सबसे पहले यहाँ पे ये चीज़ देख लेते हैं। साइन कितना डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साइन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है बाबू, एक बटे रूट दो। साइन, साइन का हो गया ना, चलिए साइन का हो गया। अब कॉस देख लेते हैं, कॉस फोर्टी फाइव है ना, फोर्टी फाइव डिग्री का, यदि कॉस फोर्टी फाइव डिग्री का मान बोले तो सेम वही हो जाता है एक बटे रूट टू, ठीक है। टेन तीस डिग्री का मान बोले, यदि टेन तीस डिग्री का मान बोले तो क्या हो जाएगा, एक बटे रूट थ्री। याद होगा नहीं याद होगा तो इसलिए हम यहाँ पर लिख रहे हैं। सबसे पहले कॉस नाइन्टी डिग्री बराबर हो जाता है कॉस कॉस नाइन्टी है, हाँ कॉस नाइन्टी बराबर हो जाता है जीरो डिग्री ना, याद होगा आप लोग को शायद, हाँ जीरो डिग्री हो जाता है। चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये फटाक से मान इसलिए लिख लिए कि दिक्कत नहीं होगा लिखने में आप लोग को भी हमको भी। यहाँ पे दो लिखे, दो गुने साइन का मान, साइन पैंतालीस डिग्री का मान एक बटे रूट टू लिखिए, एक बटे रूट टू, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगाइए, प्लस यहाँ पे देख लीजिए कॉस पैंतालीस डिग्री, कॉस पैंतालीस डिग्री का मान वो से यही वही जो वही है एक बटे रूट टू का होल स्क्वायर। क्लियर, चलिए क्लियर। बटे यहाँ पे टेन थर्टी डिग्री, मतलब थर्टी डिग्री का मान एक बटे रूट थ्री, स्क्वायर है, हाँ सर स्क्वायर है, प्लस यहाँ पे नाइन्टी डिग्री, जीरो जीरो का मान कुछ नहीं, छोड़ दो, जीरो है, यहाँ पे प्लस देंगे भी तो जीरो कोई काम का नहीं, इसलिए इसको यहीं छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं। आप आपका मन है तो यहाँ पे प्लस करके जीरो लिख सकते हैं, लेकिन हम सलाह करेंगे कि नहीं लिखना है। अब देखिए दो गुने, अब एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही हो जाएगा, दो रूट टू है का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिर्फ दो निकल जाएगा बाहर। बहुत बढ़िया, एक बटे दो, यहाँ पे भी वही कंडीशन, ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे, ठीक है, बराबर। यहाँ पे एक बटे तीन का रूट रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री निकल जाएगा बाहर, बाकी टेंशन ख़त्म है, ठीक है। आ जाइए आगे, थोड़ा सा इसको हम लोग थोड़ा एक और लेके चलते हैं। सबसे पहले यहाँ पे कर लेते हैं इसको, इसको देखो दो गुने हैं, इसका एलसीएम ले लीजिए, क्या हो जाएगा, दो ही हो जाएगा, एक प्लस एक हो जाएगा, ठीक है। बटे में क्या है, एक बटे तीन है, लिख लीजिए थोड़ा सा इसको पूरा डिटेल से कर लेते हैं हम थोड़ा, एक बटे तीन, ठीक है। सबसे पहला काम खत्म। अब यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर करेंगे वो थोड़ा सा उसको जोड़ ही लिया जाए, ठीक है। क्या करें, जोड़ लें, चलो जोड़ लेते, नहीं तो काट भी सकते थे। दो दो ऊपर जोड़े, एक एक दो हो गया, अभी सेम लिखे हैं, ठीक है। बटे एक बटे तीन है तो एक बटे तीन लिखो, ये बहुत बड़ा हम लेके जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये दो दो कैंसिल कर लो, ठीक है, बच गया क्या, ऊपर में दो, नीचे में, ऊपर में दो, यहाँ कुछ नहीं थी एक, ठीक है। तो यहाँ पे बच गया दो बटे एक, पूरा समझिएगा, एक बटे दो ये बच गया, ठीक है। यहाँ पे कट गया ये दो। तो अब यहाँ पे हम इसको कैसे लिखते हैं ये देख लीजिए, दो गुने एक गुने ये वाला नीचे वाला संख्या जो सॉरी यहाँ तीन ना है, तीन है, तीन देंगे तो नीचे वाला संख्या ऊपर लिखेंगे, भाग में है तो इधर गुना जो है ऊपर संख्या चला जाता है, नीचे वाला ऊपर, तो यहाँ पे एक, तीन दूने छः बटे एक, तो इसका आंसर हो जाएगा छः, बिल्कुल। तो ये चीज़ आप लोग समझ गए होंगे, पूरे आप लोग समझ गए यहाँ से लेके यहाँ तक। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे हमने कुछ नहीं किया, बस आप लोग को मैं बता दूं एक बार और रिवीजन के तौर पे, यहाँ आप समझ लीजिए। सबसे पहले हम लोग ने क्या किया, साइन 45 डिग्री का मान साइड में लिख लिया, कॉस 45 डिग्री का मान लिख लिया, टेन थर्टी डिग्री का मान लिख लिया और कॉस 90 डिग्री का मान लिख लिया, सबका मान लिख दिया, स्क्वायर लगा था सबके जगह स्क्वायर लिख दिया, और जोड़ घटा तो आप लोग बेसिकली जानते ही हो, कहीं कोई दिक्कत है ही नहीं, सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम लोग बात किए थे 1 से लेकर 15 तक के सभी सवाल को हल करेंगे, तो 1 से लेकर 15 तक के सभी सवाल को हल कर दिए। फ्रेंड्स यदि आप लोग चाहते हैं 15 से लेकर 30 तक का सभी सवाल सॉल्व करना है तो बिल्कुल आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और आप लोग को इस सवाल में से कहीं कोई प्रॉब्लम हुआ होगा, यदि नहीं समझ में आया होगा तो जाके वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, अपना राय ज़रूर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक नई वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।